नमस्कार, मैं खुशी और आप देख रहे हैं RPS समाचार। आइए रुक करते हैं आज की बड़ी खबर की ओर।
माघ पूर्णिमा कब है? तेईस या चौबीस फरवरी, जाने शुभ मुहूर्त। सामग्री लिस्ट, पूजन विधि, मंत्र और दान का महत्व। सनातन धर्म में पूर्णिमा तिथि के दिन स्नान दान के कार्यों का बड़ा महत्व है। पंचांग के अनुसार इस बार माघ महीने की पूर्णिमा तिथि 24 फरवरी को पड़ रही है। मान्यता है कि इस दिन धर्म कर्म के कार्यों में शामिल होने से सभी पापों से मुक्ति मिलती है और 23 गुना ज़्यादा पुण्य फलों की प्राप्ति होती है। इस दिन जगत के पालनहार श्री हरि, विष्णु और माँ लक्ष्मी की पूजा आराधना का विधान है। कहा जाता है कि इससे माँ लक्ष्मी और भगवान विष्णु प्रसन्न होकर भक्तों की सभी मनोकामनाएँ पूरी करती हैं। आइए जानते हैं माघ पूर्णिमा 2024 का शुभ मुहूर्त, पूजा विधि, मंत्र और दान का महत्व। कब है माघ पूर्णिमा? हिंदू पंचांग के अनुसार इस इस बार माघ महीने की पूर्णिमा तिथि की शुरुआत 23 फरवरी को दोपहर तीन बजकर छत्तीस मिनट से होगी और अगले दिन यानी कि 24 फरवरी को शाम छह बजकर चौंतीस मिनट पर समाप्त होगी। इसलिए उदया तिथि के अनुसार 24 फरवरी को माघ पूर्णिमा मनाई जाएगी। पूजा का शुभ मुहूर्त, स्नान दान का मुहूर्त पाँच बजकर ग्यारह मिनट से छह बजकर अभिजीत मुहूर्त बारह बजकर बारह मिनट से बारह बजकर सत्तावन मिनट तक। चंद्रोदय का समय छह बजकर बारह मिनट। सामग्री लिस्ट, माघ पूर्णिमा पूजन के लिए रोली, अक्षत, चावल, फल, फूल, पंचामृत, सुपारी, तुलसी दल और तिल, पान का पत्ता समेत पूजा की सभी सामग्री एकत्रित कर लें। माघ पूर्णिमा पूजा विधि। माघ पूर्णिमा के दिन सुबह पवित्र नदी में स्नान करें। अगर ऐसा संभव ना हो तो पानी में गंगा जल मिलाकर नहाएँ। उसके बाद पानी में काला तिल मिलाकर सूर्योदय को जल अर्पित करें। सूर्य देव को जल अर्पित कर फिर विष्णु जी और माँ लक्ष्मी की विधिवत पूजा करें। इसके बीज मंत्रों का जाप करें। अंत में सभी देवी देवताओं की आरती उतारें। इस दिन सफ़ेद और काले तिल का दान करना शुभ माना गया है।
खबरों में अब तक के लिए बस इतना ही। फिर होगी आपसे मुलाकात ऐसी ही एक और बड़ी खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए RPS समाचार। ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट्स के लिए हमारे चैनल RPS समाचार को सब्सक्राइब करें और तुरंत नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। अगर आपको हमारी खबर पसंद आई हो तो इसे ज्यादा से ज्यादा लोगों तक जरूर पहुंचाएँ।